हेलो बच्चों, आज हम कर रहे हैं कक्षा नौवीं की प्रश्न बैंक में से प्रश्न बैंक जो आपके महत्वपूर्ण प्रश्नों की है। प्रश्न बैंक 2021-22 में आज हम सामाजिक विज्ञान में करेंगे लोकतांत्रिक राजनीति। लोकतांत्रिक राजनीति के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, सारे एक एक नंबर वाले प्रश्न आज हम इस वीडियो में कर लेने वाले हैं, जिससे कि आपके राजनीति के जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं वो सारे कंप्लीट हो जाए। तो शुरू करते हैं। तो राजनीति विज्ञान में अध्याय एक है, लोकतंत्र क्या, लोकतंत्र क्यों, इसके जो बहुविकल्पी प्रश्न है वह हम करने वाले हैं। तो जो प्रश्न नंबर पहला है, डॉक्टर नेल्सन मंडेला थे। डॉक्टर नेल्सन मंडेला थे। तो यहाँ देश के नाम पूछे, दक्षिण अफ्रीका, इंग्लैंड, चीन या भारत, तो इसका उत्तर आएगा दक्षिण अफ्रीका। डॉक्टर नेल्सन मंडेला दक्षिण अफ्रीका के थे। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका गणराज्य बना, तो दक्षिण अफ्रीका गणराज्य कब बना था? इसका उत्तर आएगा 26 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका गणराज्य बना, तो इसका उत्तर होगा 26 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। दक्षिण अफ्रीका गणराज्य 26 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को बना था। इसके बाद प्रश्न नंबर तीसरा है, सरोजिनी नायडू थी। सरोजिनी नायडू थी, इसका उत्तर होगा उत्तर प्रदेश की राज्यपाल, उत्तर प्रदेश की राज्यपाल। इसके बाद चौथा है, प्रारूप कमेटी के अध्यक्ष थे। चार ऑप्शन है, doctor Rajendra Prasad, doctor Bhimrao Ambedkar, doctor Radhakrishnan या जगजीवन राम। तो इसका उत्तर होगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो है प्रारूप कमेटी के अध्यक्ष थे। इसके बाद प्रश्न नंबर पांचवा है, लोकतंत्र जनता के लिए, जनता के द्वारा जनता का शासन है, उपरोक्त कथन है। तो यह कथन किसका है? तो इसका उत्तर होगा अब्राहम लिंकन। अब्राहम लिंकन का कथन था, लोकतंत्र जनता के लिए, जनता के द्वारा जनता का शासन है। इसके बाद हम प्रश्न नंबर दूसरा करेंगे, सत्य असत्य का चयन कीजिए। तो यहाँ हमें सत्य असत्य बताने हैं। इसमें जो पहला प्रश्न है, गणतंत्र का अर्थ है फैसले लेने का अधिकार जनता के पास हो, तो यह सत्य है। इसके बाद दूसरा है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, तो यह भी सत्य है। तीसरा है, भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, तो यह भी सत्य है। चौथा है, लोकतंत्र में शासकों का चुनाव जनता करती है, तो यह भी सत्य है। और पांचवा है, अमेरिका एक लोकतांत्रिक देश है, तो यह भी सत्य है। तो इसमें सारे सत्य हैं। इसके बाद प्रश्न नंबर तीसरा है, खाली स्थान की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पे खाली स्थान में हमें भरना है। तो इसमें पहला है, भारत में वोट डालने की उम्र है, भारत में वोट डालने की उम्र तो यहाँ आ जाएगा अट्ठारह वर्ष, अट्ठारह वर्ष है। भारत में वोट डालने की उम्र है अट्ठारह वर्ष। इसके बाद दूसरा है आग सान सू की है, तो आग सान सू की कहाँ की है यह बताना है, तो हम लिख देंगे म्यांमार, म्यांमार की है आंग सान सू की। इसके बाद अगला है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में देश है, तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने देश है, तो यहाँ लिखेंगे हम पांच देश है। इसके बाद अगला है सैनिक शासन, शासन होता है, तो सैनिक शासन जो है यहाँ पे आएगा अलोकतांत्रिक, अलोकतांत्रिक शासन होता है, सैनिक शासन अलोकतांत्रिक शासन होता है। इसके बाद पांचवा है भारत में राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है, तो भारत में राष्ट्रपति का कार्यकाल जो है पाँच वर्ष होता है, पाँच वर्ष तक का होता है। इसके बाद हम अगला प्रश्न करेंगे, प्रश्न नंबर चौथा, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो यहाँ एक वाक्य में हमें उत्तर देना है। इसमें पहला जो है लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है, तो लौह पुरुष के नाम से किन्हें जाना जाता है, तो इसका उत्तर आएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल को। इसके बाद है नेताजी के नाम से जाना जाता है, तो नेताजी के नाम से जाना जाता है सुभाष चंद्र बोस, तो इसका उत्तर आएगा सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस को नेताजी के नाम से जाना जाता है, सुभाष चंद्र बोस को। इसके बाद है पंथ निरपेक्ष से तात्पर्य है, पंथ निरपेक्ष से क्या तात्पर्य है यहाँ पर, तो इसका तात्पर्य है राज्य की दृष्टि में, राज्य की दृष्टि में, राज्य की दृष्टि में सभी धर्म समान हैं, सभी धर्म समान है, उसका अपना कोई धर्म नहीं है, उसके लिए सभी धर्म समान है राज्य की दृष्टि में। तो इसका उत्तर आएगा कि पंथ निरपेक्ष से तात्पर्य राज्य की दृष्टि में सभी धर्म समान है और राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होता है। इसके बाद अगला है समता से तात्पर्य है, का समता से तात्पर्य है कानून के समक्ष, कानून के समक्ष, कानून के समक्ष सभी समान हैं, सभी समान है, यह समता से तात्पर्य है, कानून के समक्ष सभी समान है। इसके बाद अगला पांचवा है पॉलिटिक्स के रचयिता है, पॉलिटिक्स के रचयिता है अरस्तु, पॉलिटिक्स जो पुस्तक है इसके रचयिता है अरस्तु। ठीक है, यह हो गया है। अगला पांचवा प्रश्न है, सही जोड़ी मिलाइए। यहाँ खंड अ में दे रखा, कॉलम अ में भारत का संविधान बना, स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव, धारा, देश का सर्वोच्च कानून, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और कॉलम ब में दे रखा लोकतंत्र का आधार, संविधान सभा के अध्यक्ष, किसी दस्तावेज का खास हिस्सा और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास। तो अब इनकी जोड़ी, सही जोड़ी हम मिला देंगे। भारत का संविधान बना तो इसका उत्तर आ जाएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव लोकतंत्र का आधार है। इसके बाद धारा जो है यह किसी दस्तावेज का खास हिस्सा होता है। देश का सर्वोच्च कानून संविधान है और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सभा के अध्यक्ष हैं। तो इस प्रकार यहाँ पर हमने जोड़ी मिला दी है। इसके बाद हम करेंगे प्रश्न नंबर छः और सात हम अभी नहीं करेंगे क्योंकि इनको जो है हमें लिख के बताना है और इनको कॉपी में किया जाएगा ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। तो अब हम करेंगे इसके आगे का अध्याय दो। ठीक है, अभी हम केवल बहुविकल्प वाले प्रश्न कर रहे हैं। अब हम करेंगे अध्याय दो, संविधान निर्माण के जो महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, बहुविकल्पीय प्रश्न है, एक एक नंबर वाले उनको कर रहे हैं। तो इसमें जो पहला है संविधान सभा के अध्यक्ष, संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। के बाद अगला है देश के प्रथम गृह मंत्री, तो देश के प्रथम गृह मंत्री थे वल्लभ भाई पटेल। तीसरा है संविधान लिखने वाली सभा में कितने सदस्य थे? संविधान लिखने वाली सभा में कितने सदस्य थे? तो इसका उत्तर आएगा 350, 350 सदस्य थे। इसके बाद अगला जो चौथा प्रश्न है, भारतीय संविधान लागू हुआ, भारतीय संविधान लागू हुआ तो इसका उत्तर होगा 26 जनवरी 1950 को, 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। इसके बाद अगला है संविधान निर्माण में समय लगा, तो संविधान निर्माण में समय लगा था दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन, दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन का समय लगा था। तो हम प्रश्न नंबर दूसरा करेंगे, सत्य असत्य का चयन कीजिए। इसमें पहला प्रश्न है नेल्सन मंडेला भारत के जन नेता थे, तो यह असत्य है क्योंकि वह दक्षिण अफ्रीका के थे। दूसरा है कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू थी, यह असत्य है। इसके बाद तीसरा है चंपारण सत्याग्रह में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने भाग लिया था, तो असत्य है। चौथा है टी टी कृष्णा स्वामी आज़ादी के बाद पहले वित्त मंत्री थे, तो यह सत्य है। इसके बाद अगला है भारतीय संविधान का उद्देश्य संविधान की आत्मा है, तो यहाँ उद्देशिका होना था, भारतीय संविधान की उद्देशिका संविधान की आत्मा है, तो यह सत्य है। इसके बाद प्रश्न नंबर तीसरा है खाली स्थान की पूर्ति कीजिए। इसमें पहला प्रश्न है संविधान सभा की प्रथम बैठक में हुई, तो संविधान सभा की प्रथम बैठक दिसंबर 1946 में हुई थी, दिसंबर 1946 में हुई थी। इसके बाद दूसरा है भारतीय संविधान को लागू हुआ, तो भारतीय संविधान हुआ था 26 जनवरी 1950 को पूरे देश में लागू हो गया था। इसके बाद है मूल कर्तव्य संशोधन द्वारा जोड़ा गया, तो मूल कर्तव्य जो है बयालीसवें संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। इसके बाद चौथा है नीति निर्देशक तत्व के संविधान से लिया गया है, तो नीति निर्देशक तत्व जो है आयरलैंड, आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। इसके बाद अगला है संसदीय शासन व्यवस्था के संविधान से लिया गया है, तो संसदीय शासन व्यवस्था इंग्लैंड के संविधान से लिया गया है, इंग्लैंड के संविधान से लिया गया है। इसके बाद एक वाक्य में उत्तर दीजिए, इसमें प्रश्न नंबर जो चौथा है एक वाक्य में उत्तर दीजिए। इसे पहला धर्म निरपेक्षता का अर्थ है, धर्म निरपेक्षता का अर्थ है कि सभी धर्म समान हैं, सभी धर्म समान हैं। धर्म निरपेक्ष का तात्पर्य है सभी धर्म समान हैं। अगला है संविधान सभा, तो संविधान सभा जो है चुने हुए, चुने हुए जनप्रतिनिधियों, चुने हुए जनप्रतिनिधियों का समूह, चुने हुए जनप्रतिनिधियों की सभा, ठीक है, समूह मतलब उनकी जो सभा थी जिन्होंने, जिन्होंने संविधान लिखा, चुने हुए जनप्रतिनिधियों की सभा जिन्होंने संविधान लिखा, चुने हुए जनप्रतिनिधियों की सभा जिन्होंने संविधान लिखा, ठीक है, संविधान सभा। तीसरा है गणराज्य, तो गणराज्य किसे कहा जाता है? तो शासन का प्रमुख, गणराज्य वह शासन व्यवस्था है जिसमें शासन का प्रमुख, शासन का प्रमुख जनता द्वारा चुना गया व्यक्ति, चुना गया व्यक्ति होता है। शासन का प्रमुख जनता द्वारा चुना गया व्यक्ति होता है, तो वह गणराज्य कहलाता है। शासन का प्रमुख जनता द्वारा चुना गया व्यक्ति होता है। इसके बाद चौथा है समता, तो समता है कानून के सब समक्ष सभी बराबर है, कानून के समक्ष, कानून के समक्ष सभी बराबर हैं, कानून के समक्ष सभी बराबर है, यही समता है। इसके बाद हम देखेंगे अगला बंधुता, तो बंधुता का अर्थ होता है लोगों के बीच, लोगों के बीच प्रेम और भाईचारा, प्रेम और भाईचारा, लोगों के बीच प्रेम और भाईचारा ही बंधुता है। इसके बाद हम अगला करेंगे प्रश्न नंबर पांचवा, सही जोड़ी बनाइए।
तो इसमें कॉलम अ में दे रखा है दुर्गाबाई देशमुख, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, मीरा कुमार, प्रतिभा पाटिल और इंदिरा गांधी। और कॉलम ब में दे रखा है जनसंघ के संस्थापक, लोकसभा अध्यक्ष, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और समाज कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष। तो अब इनकी सही जोड़ी बना देते हैं। तो इसमें जो पहला है दुर्गाबाई देशमुख, इसकी जोड़ी बनेगी समाज कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष। श्यामा प्रसाद मुखर्जी जनसंघ के संस्थापक है, संस्थापक थे। मीरा कुमार लोकसभा की भूतपूर्व अध्यक्ष है, प्रतिभा पाटिल पूर्व राष्ट्रपति हैं और इंदिरा गांधी पूर्व प्रधानमंत्री थी। तो इस प्रकार ये जोड़ी भी हो गई। इसके बाद लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्नों के वीडियो अलग से बनाए जाएंगे। इसमें भी महत्वपूर्ण प्रश्नों के वीडियो बनाए जाएंगे, जिससे कि आपको एग्जाम में अच्छे नंबर आप ला सको। अब हम करेंगे अध्याय तीन। अध्याय तीन के अध्याय तीन का नाम है चुनावी राजनीति और इसके हम बहुविकल्पी प्रश्नों के उत्तर वाला प्रश्न करेंगे। इसमें पहला प्रश्न है, लोकतंत्र बचाओ का नारा 1977 में दिया था, तो इसका उत्तर होगा जयप्रकाश नारायण। यह नारा दिया था जयप्रकाश नारायण ने। इसके बाद अगला है, सर्वाधिक लोकसभा सदस्यों की संख्या संख्या है, तो यह संख्या है उत्तर प्रदेश में। इसके बाद तीसरा है, सरकारी अधिकारी चुनाव में किसके आदेश का पालन करते हैं, तो इसका उत्तर होगा चुनाव आयोग। चुनाव आयोग के आदेश का पालन किया जाता है। इसके बाद चौथा है, लोकसभा विधानसभा के उम्मीदवार बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा है, तो इसका उत्तर होगा 25 वर्ष। इसके बाद पांचवा है, वोट देने का अधिकार नहीं है, तो किसे नहीं, तो इसमें आएगा उपयुक्त सभी। इसमें पागल या मानसिक विकलांग, न्यायालय या दिवालिया घोषित और नाबालिग को सभी को वोट देने का अधिकार नहीं होता है। इसके बाद अगला प्रश्न नंबर दो है, सत्य असत्य का चयन कीजिए। इसमें पहला, मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, तो यह सत्य है। दूसरा है, लोकसभा चुनाव के एक निर्वाचन क्षेत्र पर अधिकतम खर्च की सीमा 25 लाख है, तो यह भी सत्य है। तीसरा है, आम चुनाव पाँच साल बाद होते हैं, तो यह भी सत्य है। चौथा है, चांदनी चौक सबसे छोटा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र है, तो यह भी सत्य है। और पांचवा, 21 वर्ष की आयु वाला व्यक्ति सांसद बन सकता है, तो यह असत्य है। इसके बाद हम अगला करेंगे प्रश्न नंबर तीसरा, खाली स्थान की पूर्ति कीजिए। इसमें पहला, चुनाव आयोग का कार्यकाल में कार्यालय में है। चुनाव आयोग का कार्यालय है नई दिल्ली में। चुनाव आयोग का कार्यालय नई दिल्ली में है। इसके बाद अगला है, प्रत्याशियों को चुनाव चिन्ह प्रदान करता है, तो प्रत्याशियों को चुनाव चिन्ह निर्वाचन आयोग प्रदान करता है। निर्वाचन आयोग प्रदान करता है चुनाव चिन्ह। इसके बाद अगला है, भारत में प्रति वर्ष बाद चुनाव होते हैं, तो प्रति पाँच वर्ष बाद चुनाव होता है। चौथा है, चुनाव प्रचार के लिए संहिता का पालन करना जरूरी है, तो चुनाव प्रचार के लिए आचार संहिता का यहाँ आएगा ठीक है, यहाँ आएगा आचार संहिता। आचार संहिता का पालन करना जरूरी है। ठीक है, इसके बाद अगला है भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र देश है। नंबर चौथा है, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। इसमें पहला आचार संहिता। तो आचार संहिता क्या होती है? तो यह होती है चुनाव के समय, चुनाव के समय उम्मीदवारों द्वारा, उम्मीदवारों द्वारा माने जाने वाले, माने जाने वाले दिशा निर्देश, दिशा निर्देश, दिशा निर्देश ही आचार संहिता होती है। अगला है मतदाता सूची। तो मतदाता सूची क्या होती है? तो मतदाता सूची है चुनाव में, चुनाव में वोट डालने योग्य, वोट डालने योग्य लोगों की, लोगों की सूची। मतलब ऐसे लोगों की सूची जो उस चुनाव में वोट डालेंगे, मतलब जिन्होंने 18 वर्ष की आयु पूर्ण कर ली है, उन लोगों की सूची मतदाता सूची कहलाती है। इसके बाद तीसरा है उपचुनाव। तो यहाँ पे उपचुनाव क्या होते हैं? तो किसी क्षेत्र में, किसी क्षेत्र में सदस्य की, जो चुने हुए सदस्य होते हैं, चाहे वो विधानसभा के हों या लोकसभा के हों, तो उनकी सदस्य की मृत्यु, या तो मृत्यु हो जाए उनकी, या इस्तीफा दे दे, मृत्यु या इस्तीफे से जो खाली सीट होती है, से खाली सीट के लिए, के लिए चुनाव। ठीक है, किसी क्षेत्र में जो सदस्य हैं चुने हुए, या तो उनकी मृत्यु हो जाए, इस्तीफा दे दिया जाए, तो सीट खाली हो जाएगी, तो वहाँ जो चुनाव किए जाएंगे उन्हें कहलाता है, वह चुनाव कहलाएंगे उपचुनाव। इसके बाद है चुनाव चिन्ह। तो चुनाव चिन्ह जो है चुनाव आयोग या जिसे निर्वाचन आयोग भी कहते हैं, चुनाव आयोग या चुनाव आयोग या निर्वाचन आयोग द्वारा उम्मीदवारों को, उम्मीदवारों को, उम्मीदवारों को दिया जाने वाला चिन्ह, दिया जाने वाला चिन्ह, जिसके आधार पे वो अपना प्रचार प्रसार करते हैं और चुनाव के समय उसी चिन्ह पर उन्हें वोट दिया जाता है। ठीक है, इसके बाद है मतदान। तो मतदान क्या होता है? मतदाता द्वारा, मतदाता द्वारा चुनाव के दिन, मतदाता द्वारा चुनाव के दिन प्रत्याशी को, प्रत्याशी या उम्मीदवार एक ही बात है, प्रत्याशी को दिया गया दिया गया मत मत या फिर जिसे हम वोट भी कहते हैं, ठीक है, वोट भी कह सकते हैं। जो वोट दिया जाता है, मतदाता जो अपने पसंद के उम्मीदवार को जो वोट देंगे वही मतदान होता है। इसके बाद हम अगला प्रश्न करेंगे, सही जोड़ी मिलाइए। तो इसमें जो है कॉलम अ के जो भाग दे रखे हैं वो हम पढ़ लेते हैं। तो इसमें पहला मध्य प्रदेश विधानसभा की सदस्य संख्या, दूसरा है राज्यसभा सदस्यों की संख्या, तीसरा है वयस्क मताधिकार की आयु, चौथा है राष्ट्रीय मतदाता दिवस और पांचवा है सबसे बड़ा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र। कॉलम ब में दे रखा अठारह वर्ष, लद्दाख, छब्बीस, पच्चीस जनवरी 250 और 230। तो इसमें जो पहला है मध्य प्रदेश विधानसभा की सदस्य संख्या, तो इसका उत्तर आ जाएगा 230। राज्यसभा सदस्यों की संख्या है 250। वयस्क मताधिकार की आयु है 18 वर्ष। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को और सबसे बड़ा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र है लद्दाख। इसके बाद हम अगला प्रश्न छः और सात जो है बाद में करेंगे, इसमें भी हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं। इसके बाद है अध्याय चार, संस्थाओं का कामकाज, और इसमें पहला जो प्रश्न है बहुविकल्प प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसमें पहला है कौन सा, कौन संस्था देश में मौजूदा कानून में संशोधन कर सकती है? मौजूदा कानून में संशोधन कौन सी संस्था कर सकती है? तो इसका उत्तर आएगा संसद। संसद ही मौजूदा कानून में संशोधन कर सकती है। इसके बाद दूसरा है राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए न्यूनतम आयु सीमा है। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए न्यूनतम आयु सीमा है, तो इसका उत्तर आएगा पैंतीस वर्ष। पैंतीस वर्ष। इसके बाद तीसरा है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है, तो इसका उत्तर आएगा राष्ट्रपति। राष्ट्रपति। इसके बाद प्रश्न नंबर जो चौथा है यहाँ पे, राज्यसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्य मनोनीत करता है? राज्यसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्य मनोनीत करता है? तो उसका उत्तर होगा बारह। इसके बाद पांचवा है संसद के कितने सदन होते हैं? तो संसद के दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। इसके बाद हम प्रश्न नंबर दूसरा करेंगे, सत्य असत्य का चयन कीजिए। इसमें पहला है भारतीय सेनाओं का मुख्य कमांडर राष्ट्रपति होता है, तो इसका उत्तर होगा सत्य। दूसरा है राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सिफारिश पर मंत्रियों की नियुक्ति करता है, तो यह भी सत्य है। तीसरा है प्रधानमंत्री की नियुक्ति जनता करती है, तो यह असत्य है, ठीक है, असत्य है। इसके बाद चौथा है लोकसभा मंत्रिपरिषद को नियंत्रित करती है, तो यह सत्य है। और पांचवा है लोकतांत्रिक व्यवस्था में शासकों को भी कानून का पालन करना होता है, तो यह भी सत्य है, ठीक है। तो इसमें ये असत्य, बाकी सभी सत्य है।
इसके बाद हम अगला करेंगे। अगला जो प्रश्न नंबर तीसरा है, खाली स्थान की पूर्ति कीजिए। इसमें पहला है राज्यसभा से संबंधित अनुच्छेद है। राज्यसभा से संबंधित अनुच्छेद तो 80 अनुच्छेद जो है राज्यसभा से संबंधित है। इसके बाद दूसरा है दो राज्यों के बीच कानूनी विवाद द्वारा हल किए जाते हैं। तो दो राज्यों के बीच कानूनी विवाद न्यायालय द्वारा न्यायालय द्वारा हल किए जाते हैं। इसके बाद तीसरा है कोविड नाइन्टीन का टीका द्वारा लगवाया गया। तो कोविड नाइन्टीन का टीका सरकार द्वारा लगवाया गया, सरकार द्वारा लगवाया गया। इसके बाद चौथा है निम्न सदन को कहा जाता है, तो निम्न सदन लोकसभा को कहा जाता है। यहाँ पे आएगा निम्न सदन लोकसभा को कहा जाता है। इसके बाद अगला है भारत के वर्तमान राष्ट्रपति है, तो भारत के वर्तमान राष्ट्रपति है रामनाथ कोविंद। श्री श्री रामनाथ कोविंद भारत के वर्तमान राष्ट्रपति है। तो इस प्रकार यह रिक्त स्थान हो गए हैं। इसके बाद है एक वाक्य में उत्तर लिखिए। तो इसमें पहला निर्वाचन क्षेत्र, तो इस निर्वाचन क्षेत्र क्या होता है, तो यह होता है चुनाव के उद्देश्य से, चुनाव के उद्देश्य से बांटा गया क्षेत्र, चुनाव के उद्देश्य से बांटा गया क्षेत्र, एक निश्चित क्षेत्र बना दिया जाता है और उसे कहा जाता है निर्वाचन क्षेत्र है। इसके बाद है संसद में शामिल है, तो संसद में क्या शामिल है, संसद में शामिल है लोकसभा, लोकसभा, राज्यसभा, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति जो है संसद में शामिल है। इसके बाद अगला है तीसरा कैबिनेट। तो कैबिनेट जो है मंत्रिपरिषद का शीर्ष समूह जो सर्वोच्च निर्णय लेता है, तो यह कैबिनेट जो होती है मंत्रिपरिषद का, मंत्रिपरिषद का शीर्ष समूह, शीर्ष समूह जिसमें मुख्य मुख्यमंत्री होते हैं वह होती कैबिनेट, और यह मंत्रिपरिषद का शीर्ष समूह कहलाता है। इसके बाद है गठबंधन सरकार। गठबंधन सरकार का अर्थ है एक से अधिक, एक से अधिक, एक से अधिक दलों की, एक से अधिक दलों की मिली जुली सरकार, मिली जुली सरकार। जब चुनाव में, जब चुनाव में किसी एक ही पार्टी को बहुमत नहीं मिलता है तो फिर दो या अधिक पार्टियाँ मिलकर जो वहाँ पर बहुमत सिद्ध करती है और उन सबकी मिलीजुली एक सरकार बनती है, तो उसे कहते हैं गठबंधन सरकार। के बाद पांचवा है समय पूर्व न्यायाधीशों को पद से हटाया जा सकता है। तो यहाँ वह होना था समय पूर्व न्यायाधीशों को पद, पद से हटाया जा सकता है, तो यह किसके द्वारा हटाया जा सकता है, तो महाभियोग के द्वारा, महाभियोग के द्वारा समय पूर्व न्यायाधीशों को पद से हटाया जा सकता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, सही जोड़ी मिलाइए। तो इसमें कालम अ और कालम ब है। कालम अ में है लोकतांत्रिक व्यवस्था, मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति, सर्वोच्च न्यायालय, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों का कार्यकाल। कालम ब में राष्ट्रपति, जबलपुर, पैंसठ वर्ष, देश के न्यायिक प्रशासन को नियंत्रित करता है और कायदे कानूनों को मानना। तो पहला जो है लोकतांत्रिक व्यवस्था, तो इसका उत्तर आएगा कायदे कानूनों को मानना। इसके बाद दूसरा है मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति, राष्ट्रपति। सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय है देश के न्यायिक प्रशासन को नियंत्रित करता है। इसके बाद चौथा है मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय जबलपुर में है और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों का कार्यकाल पैंसठ वर्ष तक होता है। अब इसके बाद हम लघुत्तरीय प्रश्न और दीर्घोत्तरीय का अलग से वीडियो बनाएंगे, इसमें भी महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे। इसके बाद अगला है अध्याय पाँच, तो यहाँ पे गलत लिखा है, यहाँ पे आना था अध्याय पाँच, ठीक है, अध्याय पाँच है लोकतांत्रिक अधिकार, ठीक है, लोकतांत्रिक अधिकार है अध्याय पाँच। तो इसका प्रश्न पहला, बहुविकल्प प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसमें पहला प्रश्न है मौलिक अधिकार नहीं है, तो इनमें से कौन सा ऐसा है जो मौलिक अधिकार नहीं है? तो इसका उत्तर होगा संपत्ति का अधिकार, संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है। दूसरा है गुआंतानामो जेल स्थित है, गुआंतानामो जेल स्थित है, तो इसका उत्तर होगा क्यूबा। तीसरा है मौलिक अधिकारों के का रक्षक है, मौलिक अधिकारों का रक्षक है, तो इसका उत्तर होगा सर्वोच्च न्यायालय व उच्च न्यायालय, यह दोनों जो है मौलिक अधिकारों के रक्षक हैं। चौथा है समानता का अधिकार है, समानता का अधिकार है, तो इसका उत्तर होगा अनुच्छेद 19 से 22। पांचवा है व्यक्ति के विकास में सबसे ज्यादा आवश्यक है, व्यक्ति के विकास में सबसे ज्यादा आवश्यक है मौलिक अधिकार। इसके बाद हम करेंगे प्रश्न नंबर दूसरा, सत्य असत्य का चयन। इसमें पहला प्राण व दैहिक स्वतंत्रता अनुच्छेद 21 में है, तो यह सत्य है, ठीक है, ये वाला आएगा सत्य। इसके बाद दूसरा है दक्षिण अफ्रीका के संविधान में पर्यावरण का अधिकार है, तो यह भी सत्य है। फिर तीसरा है रिट का तात्पर्य न्यायालय द्वारा जारी आदेश से है, तो यह भी सत्य है। चौथा है अधिकार और कर्तव्य एक दूसरे के पूरक है, तो यह भी सत्य है। और पांचवा है संपत्ति के मौलिक अधिकार को पिचासीवां संविधान संशोधन द्वारा हटाया गया, तो यह असत्य है, ठीक है, यह असत्य है, बाकी राइट है, सही है। इसके बाद प्रश्न नंबर तीसरा है खाली स्थान की पूर्ति कीजिए। इसमें पहला है भारत में में मानव अधिकार आयोग का गठन हुआ? तो भारत में उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में मौलिक अधिकार आयोग का गठन हुआ। इसके बाद अगला जो दूसरा है, मौलिक अधिकारों का संरक्षण करती है। मौलिक अधिकारों का संरक्षण करती है तो यहाँ आएगा न्यायपालिका। न्यायपालिका मौलिक अधिकारों का संरक्षण करती है। इसके बाद तीसरा है, संविधान की आत्मा का अधिकार है। तो संविधान की आत्मा कौन सा अधिकार है? तो इसे यह जो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है यहाँ पे आएगा संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। संविधान की आत्मा संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। इसके बाद चौथा है, अदालत में पेश होने के लिए न्यायालय द्वारा पत्र कहलाता है। तो अदालत में पेश होने के लिए न्यायालय द्वारा जो जारी पत्र किया जाता है उसे कहते हैं सम्मन। इसके बाद पांचवा है, एमनेस्टी इंटरनेशनल संस्था का मुख्यालय में है। तो इसका मुख्यालय है लंदन में। एमनेस्टी इंटरनेशनल संस्था का मुख्यालय है लंदन में। इसके बाद प्रश्न नंबर चौथा है, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। इसमें पहला, सांस्कृतिक व शिक्षा का अधिकार। सांस्कृतिक व शिक्षा का अधिकार क्या है? तो यहाँ पे आएगा छः से चौदह, छः से चौदह वर्ष, छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा। ठीक है, पहले का उत्तर है सांस्कृतिक एवं शिक्षा का अधिकार में। इसके बाद दूसरा है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है, मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है, मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। ठीक है, मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। इसके बाद जो तीसरा है एमनेस्टी इंटरनेशनल संस्था। एमनेस्टी इंटरनेशनल जो संस्था है वो मानव अधिकारों की संरक्षक है। मानव अधिकारों की संरक्षक, मानव अधिकारों की संरक्षक, संरक्षक मतलब जो रक्षा करती है मानव अधिकारों की, ऐसी संस्था है एमनेस्टी इंटरनेशनल संस्था। इसके बाद अधिकार क्या है? अधिकार है, अधिकार क्या है? तो ऐसा दावा जिसका औचित्य सिद्ध हो वह इन्हें समाज से, संस्कृति और अदालतों द्वारा मान्यता मिली हो। ऐसा दावा, ऐसा दावा जिसका, जिसका औचित्य सिद्ध हो, ऐसा दावा जिसका औचित्य सिद्ध हो तथा अदालतों, अदालतों द्वारा मान्यता प्राप्त हो, अदालतों द्वारा मान्यता प्राप्त हो। ठीक है, तो यह इसका उत्तर आएगा। इस पांचवा अवैध व्यापार किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर आएगा ऐसा व्यापार, ऐसा व्यापार जिसे संविधान, ऐसा व्यापार जिसे संविधान या कानून द्वारा मान्यता न हो, मान्यता न हो, तो उसे कहेंगे अवैध व्यापार। ठीक है, तो इस प्रकार ये राजनीति विज्ञान के, ठीक है, लोकतांत्रिक राजनीति जो कि राजनीति विज्ञान की आपकी पुस्तक है, उसके सारे महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, बहुविकल्पी प्रश्न, मतलब एक एक नंबर वाले प्रश्न हम कर चुके हैं। और इसके बाद हम इसके लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का वीडियो अलग से बनाएंगे। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए, महत्वपूर्ण प्रश्नों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।